हेलो गाई इसके से आप सभी लोग तो यार आज के इस वीडियो के अंदर आपका फिर से दिमा कराब होने वाला है अब देखो यार आज के इस वीडियो के अंदर आपको नेक्स्ट प्रिमियम क्रेट की लिक्स दिखाने वाला हूं हागा इस फाइनली लिक्स आ चुकी है ने आप एको लगकी क्रेट एड़ कर दिया है अब कल की वीडियो मेरी यार पूरी फट्जी हो जाएगी मतलब यह देखने के बाद मतलब मैं क्या ही बताऊं गाइस आपको अब मैंना कुछ बोलूगा यह नहीं मतलब कुछ बताऊंगा यह नहीं मैं आपको ले मुझे मज़ाख करेट नहीं आएगा तो अगर फरवरी में आता है ना तो मेरी कहल और ऐसके बाद को प्रियम ग्रेंट देखने को मिले वाले हैं और वह बहुत सारे आइटम मिलेंगे विकॉज लग बढ़ा दिया है इसके लावगा इस एक होली इस्पेसिल क्रेट भी आने वाला है हाँ होली आरीना भी तो उसका भी आपको दिखाऊंगा आगे तो गाइस फटावट से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब ज़्यादा मज़ा आने वाला चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बीना किसी देर के तो यह उससे पहले हैं आपर कैस्टो की वाइस वाली लगी क्रेट एक देख लेते हैं अब जो जोनातन की लगी क्रेट है वो तेरा दिन बाद एक्सपायर होने वाली और बाइस साब ब पुरानी वाली आउटफिट वापस आने वाली यह देखो गाई इसके लावा यहां पर सप्लाइ क्रेट का भी कंसेप्ट डाला गया जैसे कि आप देखोगे नीचे की तरफ आप टाइम लिमिट आइटम है उसके बाद सिल्वर फेक और स्क्रैप मिल रहे हैं अब इसके ब फोड़ी सी पिक्चर एड़ करिए तो थोड़ी साइटम इसके अंदर भी आने वाले हैं बाकि सारे टाइम लेमिट हैं और वही यार जो कैस्ट्रों के अंदर हमने देखा वही सैम कंसेप्ट इसमें भी है लेकिन इसमें थोड़ी मितिक आउटफिट ज्यादा मिल रही है मितिक आउटफिट है और लेजंडरी आइटम भी है इसके लगए इस कोई फलाना क्रेट भी आने वाला है अब पता निसका क्या नाम होने वाला है लेकिन इसके अंदर आपको देखो पर्चेस बोनस की वेक्टर है आई थिंक मेरे ख्याल से यह मेरे ख्याल से नहीं 100% यही चेक किया है मैंने जाकर तो मलब जो पर्चेस बोनस की वेक्टर है वह यूसी वाले बेकार क्रेट के अंदर आड़ कर रहे हैं और आउटफिट यहां पर चैन्ज कर दिए और इसका यह हैड़ियर है मास्क पता नहीं क्या है यह भी हैड़ियर है वह है तो यहां पर यह ची चैन्डल गार्डेन वाला प्रिमियम क्रेट होगा वह आएगा लेकिन नहीं अब चैन्ज होने वाला है पूरा सबसे पहले रकून वाला रकून है या सोरी रेट फांडा वाला आपको यह बैक पैक देखने को मिलेगा उसके पास एक न्यूव वेकल एड़ होने वाली है ब और यहाँ पर काफी सारे पुराने सेट इस प्रिमियम क्रेट के अंदर एड़ करें जैसे कि यह वाली आउटफिट और गईज यह वाली आउटफिट है ना आप काफी लोगों के निकलने वाली है बिकॉज इस प्रिमियम क्रेट के अंदर भी बहुत जादा चांसे है और अभी आप सोच रोगे यह तो भाई special crate है उपर की तरफ दिखरा होगा लेकिन भाई leaks ऐसे ही निकलती है उपर कुछ और नाम होता है अंदर कुछ और महाल होता है ऐसे ही आती है यह leaks हमें lucky man ने शेर किये lucky man को भी subscribe कर देना link description में भाई साब यह वाली जो buggy skin है ना मुझे काफी अच्छी लगी थी लेकिन मैं इसको निकाल नहीं पाया था बहुत अच्छी buggy skin थी तो यह premium crate के अंदर आ रही next I think special crate के बाद आएगा यह next premium crate है ना या फिर पहले भी आ सकता है भाई कि इसके बारे मैं क्यूं बात कर रहा हूं मैं पता नहीं यह कान ना टेट की skin जो की पीछले वाले premium crate के अंदर आए थी मेरे क्याल से ना या फिर classic crate के अंदर आए थी बताऊगा इस comment में उसके बाद यह ड्रेगन वाला आउटफिट है जिनके टैक्च्चर सो नहीं हो रहे है अब देखो यहां पर भी टाइम लिमिट चीजे दिख रही है आपको तो सैम कंसेंट क्लासिक वाला जो डाला है बीजो मैं के अंदर सैम वैसे ही कर दिया वापस ओ भाई साब यह कार्टून वाली आउटफिट वाप है वैसे यार मितिक सैट है 100% नहीं काफी कम लोगों के निकलेगा मतलब निकलेगा देखना और हाँ अभी आप सोच रहो के भाई यार प्रिमियम क्रेट खतम क्यों नहीं हो रहा है इतने कितने आइटम यहां पर हाँ बहुत सार आइटम एड़ करें और सारे पुराने आइ काइड कर दी है यह निख कोन से आइट आइज तहुमियम क्रेट और सारी गन ड्याइड कर दीया अब जब एक्चुल में गेम के अंदर तब क्या होगा वाई सब्सक्तों चुका है यहाँ पर देख सकते हो फटीचर आइटम आचुके हैं लेकिन एक अच्छी बात है पैं सारे आइटम निकाल सकते हो मितिक आइटम भी आड़ करें नीचे की तरफ और उपर सारे लिजनरी और काफी सारे लिजनरी आइटम ही निकलने वाले ओके गाइस अभी जाब यह देख रहे हो सेकेंड प्रिमियम क्रेट है इसके अंदर भी बहुत सारी चीजे एड करी गई है लेकिन कुछ चीजे अभी तक एड नहीं हुए है और यह सिप पिक्चर दिखा रहा है भी ओके हैलमेट सो रहा है यह भी पुराना है काफी तो जो नेक्स्ट प्रिमियम क्रेट आने वाला उसके अंदर भी काफी सारी पुरानी चीजे एड करने वाले और ऐसा नहीं कि सारी चीजे फरजी एड करी यहां पर कुछ यूनिक चीजे एड करी है जैसा कि काउबूज सेट एड कर रहा है जो कि बहुत पहले आ चुका है यह भी सीजन 14 के करीब ही आयता है ना सीजन 14 के करीब है ना बताव यार कमेंड मुझे आद ही नहीं आता यार इतनी पुरानी चीज सेट भी आड करा यह रहा है यह वाला जो इमोट है ना मुझे अच्छे इमोट की जगा फनी इमोट लग रहा है सच में यह पहले भी आया था मुझे इतना खास तो लगा नहीं था इसके मोट हां सेट ठीक टाक इसका मितिक सेट है तो यह भी चांसे निकलने के नेक्स्ट मतलब जो नेक्स्ट से भी नेक्स्ट हैगा इसके बाद यह डीपी भी आने वाली EC सेट की है देखो काफी OPDP है यह उपाई साव यूयोट की स्किन २ेकों यह इस्टार एंड स्पराइद सप्राइस है स्ट्रैपस हैं स्टार्इवरा प्याञ़ इसका बैकपैक काफी आने वाला backpack यह भी पुराना है ना काफी सारी चीज़ आ रही है ओ भाई साब अरे मिराडो की स्किन आर्मर हंटर मिराडो भाई साम मज़ा आ गया फ्री में मिराडो की स्किन मिलने वाली है गाईज प्रिम्यम क्रेट के अंदर हलोवीन का backpack चोकलेटी backpack यह कौन सा backpack है भाई मास्टर एंड लेंड बैकपैक तो अमेजिंग चीज़ एड हो रही है यह क्या है है हेलमेट इसकिन रॉक्स टर एलमेट है क्या पैन स्किन भी है यह cowboy वाला भाई कोबड़ी बनी वी एलमेट में देखो यह मैंने कभी देखा तो नहीं यार कभाए था यह नो आइडिया गाईज गाईज नो आइडिया अच्छा वैंपायर सेट के साथ ओके हाँ यह यह व क्लासिकेट भी बहुत आमेजिंग आने वाला है अब ही मैं आपको दिखाऊंगा इसकी लिक्स और यह बगी स्किन देखो भाई सब यह पुरानी इतनी पुरानी है यार यह तो भाई यह भी रेर बगी स्किन है इसको भी निकालना जरूर है और इसके बाद यह पैरासूट की पी 92 भाई साब इतनी सारी चीजे एड़ गरी यार मतलब यार इक गेम के अंदर चल क्या रहा है भाई पूरा पूरा सिस्टम चेंज हिला डाला है गाईज यह पर्चेस बोनस की आउटफिट आइटिंक नहीं नहीं पर्चेस बोनस की नहीं है इस्टिल भाई पढ़ने तो इतनी सारी गनी स्किन यह देखो यह एक्स्ट ग्लासिक क्रेट है अब यहां पर इस्टार्टिंग की दो चार आउटफिट यहां पर तो नहीं होगी जैसे कि आप देख सकते हो एक गनी स्किन बीए दो आटफिट है इसके लावा यहां पर नीजवाली में कुछ पिक्चर्ज हैं जैसे के हेल्मिट स्किन आने वाली है दो पैन की स्किन है एक तो किटन वाला लग रहा है मुझे ओकी यह सो हो रहा है किटन वाला क्यूट किटन पैन यह नेक्स्ट क्लासिक में आने वाला है अभी जो बीज़ next classik pragme ابھی आपको पता है next classik के chances कितने चले हैं लग कितना इंक्रीज्फ हो चुका तो टो यह सैट निकलेगा या फर नहीं वैसे सैट मितिंड है बाई साब एक ओर जोकर सेट जोकर नहीं है यह क्वीन आफ दा वार्थ सेट सब आ रहे हैं भाई सब आ रहे हैं तगड़े चीज़ें आ रही है और अभी तो रुको यार होली क्रेट भी आने वाला है होली स्पेसल क्रेट आइट आपको यूसी में आपन करना पड़ेगा ले मिले तो आप सबी को पता है काफी अच्छे सेट है वसे है इनके बैक पैक भी आप बैक पैंघक गक पयंग नहीं किया और फिर से इसके प्लाइ एक कर ने कि अरुडा करदी इक कर दी धूर अब भी एक निकाली तो इन्यिवसेरा प्लेड़ा कश्रों सेतान वाली सेतान बना वाया भाई MONSTERS और ये कौन से आप्टीट है भाई बहुत पुरानी लग रही है तो यार बहुत सारी चीज़े एड़ कर रहे है भाई दमाकेदार चीज़े एड़ आउरी है अपर ये कौ को औरे UNDERGROUND अंडर्गाउंड सैट वाई यह ना जल्मी गेमिंग को पहने देखता हूं मैं उसका फेरेट आइधिंग यह एड़ हो रहा है और यह क्या है भाई लिजन्री वाली यह मेरे खाल से मेरे पास पड़िये गाइस दिखाओंगा मैं आपको एक बार पड़िये मेरे पास यह सैड यह सैट अरी बाई किसीन आ गहीं ना भी क्लासिक करेट के अंदर फिर से एड़ कर रहे हैं मुझे लग रहा है यह फिर से एड़ कर रहे हैं विकॉज इनके पास डालने के लिए कुछ बचा बाइसाब क्लासिक रेट के अंदर फिर से M416 आ रही है अरे और M416 हर क्रेट में आ रही है वह क्या रहा है हर क्रेट में M416 डाल देखो अभी मैंने दो प्रिम्यम क्रेट आपको दिखाए उसमें M416 थी इसके अंदर भी है और अभी जो क्लासिक रेट चल रहा है उसके अंदर भाई सब दो-दो भाई क्या चल रहा है यह सेट देखो यह भी काफी अच्छा है ना इस सेट का नाम रहसर बोटम सेट आई थेंक यह पॉपुलर है सेट कमेंड बताना मुझे ना उसके बाद यह ती यूजिट आई यह भी आने वाल उसके बाद टक्टी चीज़ है ओके गाईस नेक्स्ट क्लासिक क्रेट भी एंड हो गया कमेंड बता हो आपको बैस्ट लगा या फिर नहीं अब मैं आपको दिखाने वाला हूं नेक्स्ट होली क्रेट तो होली क्रेट के अंदर भाई इंडियन बेस्ट आउटफिट आने वाली है जो कि मुझे बहुत कम ल बाई पैन स्किन यह भी गोल्डन है पूरी तो क्या नॉर्मल गाईस आप भी गोल्ड पैन कर गुमते हों कि इंडिया में कमेंड बता ना मुझे बहुत सारे गोल्ड बता रहे हैं यहां पर तो देखो बाई कान नेंट पूरी गोल्डन है लेकिन काफी ओपी इसके नहार हैं अच्छी लग रही देखने में इसके बाद यह मितिक सैट एकोर ओ रहे भाई साब क्या ही सेट है यार पगड़ी वहाई देखो पगड़ी वाला सेट आ इधिक यह पहले यह पगड़ी यह सेट भी आने वाला यह बी ओल्ड है यह काफी लोगों के पास देखा है मैंने यहां पर एक और्णामेंट है कैमल वाला और यह एक और देखो भाई बाहु वली वाली बाई साब बाहु वली सेट वापस आ रहा है उसके बाद यह आउटपिट कौन सी अनार मासक यहां पर यह जो मासक लग रहा है भाई किसका मासक है अरे भाई यह तो मितिक सेट है यार नोबल मासक सेट जो भी है यह आ रहा है भाई साब आपस से यार ओपी मोट है इसका भी जादूगर वाला काफी ओपी मोट है मेरे ख्याल से यह वाली जो आटफिट है किसी स् आप में आई थी गोल्डन वाली काफी ओपी है और यह वाला सेट भी यह भी काफी अच्छा है यार असेसिन वाले एकदम मज़ा आगया देखकर इसको भी और बैक्पेक स्कीन भी काफी ओपी ओपी आरी यार खोली क्रेट है कितने का हो सकता आगी अच्छ एक अजार यूसी की दस इस पिन दें के साले न ले देकना क्योंकि इंडिया का क्रेट इंडिया का मैंगा देते हो इंडिया की चीज इंडिया में में दे रहे ज्यूंनी के फ्री में दे देवें पता नहीं करते कि अरे वाई नीचे देखो मतलब यार बीजय माई के अंदर चल क्या रहा है वाई बैक पैक इसके बाद यह देखो ब्लैक कलर की यह सैट भी पहले आ चुका है मतलब सारी पूरानी चीज़े वापस दे रहे यार पताने इनको हो क्या गया है यह मास्क यह आउटफिट यह आउटफिट भी काफी पैसे यहार कैसी अजीब सी है ना अलगी है तो उसके बाद एक केम की अपने के एसके इसकीब यह वापस आ रही है और यहाँ आप नीचे क्या दिख रहा है वहाई सीजन कौन साथिवाई यह सीजन 9 सीजन 9 की विय एस बाइसाब ग्लेशियर वाली और बाकि सारी 30 आइटम तो इसी तरह से यहाँ पर holy crate भी end हो गया तो guys हो गया ना दिमाग का दई बड़ा सारी चीज़े देखकर अब comment में बताओ आपको सबसे best item कौन सा लगा और crate कौन सा लगा है और ये crate का concept आपको पसंद आया या फिर ये भी comment बताना अब वो मुझे पता नहीं है पसंद आया और नहीं आया लेकिन मेरी वीडियो को like जरूर करना और रहाँ चैनल को subscribe करो नई चीज़े देखने के लिए मिलता है अगली वीडियो में कुछ लिटो के साथ अब देख लियार बाय बाय फ्रेंट्स